जमीनी विवार में एक पक्ष के लोगों के साथ फुई मार्पीट एक ही परिवार के चार लोग हुए घायल पुलिस से की सिकायत पुलिस ने भेजा गिलोला अस्वताल आप सभी का सबसे तेज खबर स्रावस्ती चेले में स्वागत है चेले को लाइक सिर्म से स्क्राइब परें साथ ही घंटी का बटन दबाना न भुलिए जिससे हर खबर आपको सबसे पहले मिलती रहे है खबर उतर प्रदर्स के स्रावस्ती जनपत के ठानाचित गिलोला इलाक से है जहां पर मारपीट की खटना को अनजाम दिया गया बताया जा रहा है जमीनी विवाद के चलते बेपच्छियों ने एक परिवार के साथ जमकर मारपीट की जिसमें चार लोग चोटिल हुए सभी ने गिलोला थाने पर पहुँचकर बेपच्छों के ब्रुद तहिर द जमीनी विवाद में आये दिन अक्सर मारपीट होती है ऐसा ही मामला उत्तर प्रदेश के स्रावस्ति जंपत के गिलोला थाना छेतर से सामने आया जहां पर रंग की परवा में मारपीट की खटना को अंजाम दिया गया क्या मामला हुआ आप लोग अस्पताल में आये हैं जमीन हमारा जमीन था और बैनामा दाख्यकारिश सब हो गया था आ हमने करदा करने के लिए तो वो बिपच्छी ने करदा कर रखा था पहले से तो गए तो तो ट्रक्टर से तो जड़ाने के लिए तो जोदने नहीं थी सव नंबर फून के सव नंबर वाले लिए आये बोले कि आप थाने पे जाए हम लोग थाने पे आये कि विपच्छी परधान, रिज्वान, इर्फान और फर्मान और आईसा, आस्मेन, सलमान इनों सब मिलके खेट को बैठाने रहे हैं अब जब मुने पता हुआ तो हमने र प्रधान के लिए तो व्यडिन परधान ने मार दीडान को पकड़ लिया हमारे पूरे परिवार को पकड़ लिया पंगारा हुआ होगी मुद आइसा, तो चभी लोग मिलके खेट किटने लोग चो प्सक्ताम पईश और उसे गाव रहते हैं वोला बाब मजगवा रंकी पुरुवाद वही पर्धान भी महीं का है हाँ पर्धान की दबंगे ही सब दिखा रहे हैं बोलें कि इसाले को बंदूक से दाइवेंगें तबीर मुस्टें जिए ने चुले की जिए